नवेले दूलहन दूलहे को और अन्ने को अच्छीद कर ट्रेन से रफुचकर हो गई एक ऐसी दूलन ट्रेन से हो गई रफुचकर दूलह सहित बरात्यों को कर गई अच्छेद मरुधर एक्स पे पट्रीबा डॉल रही थी इसी दोरान एक घटना ने हलका मचा दिया नई नवेली दुलहन ट्रेन से रभू चक्कर हो गई जानकारी के मताबिक बनारस से जैपुर नई नवेली दुलहन बिदा होकर दुले और बरातियों के साथ जा रही थी अचानक दुलहन ला पता हो गई पता चला बराति अचेथ है या तरी बताते हैं दुलहन बराति और दुले को नसीली गोलिया दे गई जिससे सबी अचेथ हो गए गोलिया शीट के आसपास भी पड़ी हुई थी अचे धालत में दुलहे और अन्ने बरातियों को नगला रामफल उतारा गया जहाँ पर रेल करमचारियों ने अस्पताल पहुंचाया हमें सुबे साथ बजे लगभग मरुधर एक्सप्रेस की घटना की जानकारी मिली थी जिसमें परिवार के कुछ लोगों को जैसा की बताया गया था कि एक महिला ने जहर दे के उनको जहर दे दिया था और वो महिला वहाँ ट्रेन में मौजूद नहीं थी उनको एक गाउ में उतार दिया गया था तो वहाँ से उनको रेलकर्मियों की मजद से एक नजदी की स्टेशन पर पहुंचा के और अस्पताल में परिवार की लोगों को भरती कराएगा जैसे सुनने में आ रहा है कि एक शादी करके वो महिला को लेके आ रहे थे और उसने ही ऐसे जहर उनको ख संग चली गई इसका पता दुलहन के परीजन और दुलहन के मिलने के बाद ही चलेगा इस बात का पता दुलहन के परीजन बताएंगे या फिर दुलहन बताईगे बहराल इस घट्ना ने रेल मैकमे में हड़का मचा दिया था वो दुलहन थी पती और अन्ने लोगों के साथ ट्रेन में जा रही थी अचानक दुलहन लापता हो जाती है परिवार के लोग अच्छे तवस्ता मिलते हैं सवाल ये उठता है आखिर दुलहन ने ऐसा क्यों किया ऐसा वक्ता है दुलहन साधी से नाकुष्टी या फिर इसके पीछे कोई और बात है इस घटना के बाद दुलह के परिवार के लोगों में हलकम मचिया है अच्छे तवस्ता में सभी लोगों को अस्पताल में भरती कराए गया है अपने साथी इकवाल के साथ राकिस कनोजिया सिर्यूस अगर